हेलो दोस्तों, Minta Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं कन्या पूजन के लिए खाना बना रही हूँ। हर बार मैं यही खाना बनाती हूँ। प्लीज़ वीडियो पूरा देखिए। अब हम खाना बनाना शुरू करेंगे। बनाने के लिए हमने छोले भिगो करके रख दिए थे रात में। छोले हमारे अच्छे से फूल गए हैं। इसमें सात से आठ घंटा छोले को भिगोना है। छोले भिगोने के बाद छोले को मैं अच्छे से धो लूँगी। उसके बाद उसे कुकर में डाल दूँगी। इसमें हमें तड़का कुछ नहीं लगाना है अभी। धो करके छोले डायरेक्ट कुकर में डाल देंगे। आज हम कुकर में ही बना रहे हैं। इसमें अब डालेंगे हम टमाटर, हरी मिर्ची, अदरक, धनिया पत्ती, नमक, मीठा सोडा डाल देंगे थोड़ा सा। इससे छोले अच्छे से उबल जाते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। बिना लहसुन प्याज के बना रहे हैं क्योंकि कन्या पूजन के लिए है। कुछ खड़े मसाले लेंगे। एक हम कपड़ा लेंगे, उसमें लौंग, काली मिर्च, बड़ी इलायची, तेज़पत्ता, दालचीनी, छोटी इलायची, एक चम्मच चाय पत्ती डालेंगे और इसकी एक पोटली बना करके इन्हीं जो हम कुकर में डाल रहे हैं छोले उसी में डाल देंगे इसे। इससे उसमें पूरा टेस्ट आ जाएगा और मसाले भी नहीं हम बाद में हमें निकालना पड़ेगा, बस पोटली भर निकाल लेंगे। एक चम्मच इसमें घी डाल देंगे और पानी पर्याप्त डाल देंगे क्योंकि हमें छः से सात सीटी लगाना है। एक तेज पत्ता डालेंगे। अब कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और सात से आठ सीटी लगा देंगे। एक साइड इसका मसाला तैयार करेंगे। जब तक हम मसाला के लिए हमने लिए हैं टमाटर, क्योंकि इसमें हमें ना लहसुन प्याज कुछ नहीं डालना है, ना हम ना दही डालना है, तो इसलिए थोड़ा सा टमाटर ज़्यादा डालेंगे। इसमें हम आलू भी नहीं डाल रहे हैं, बिना आलू की बना रहे हैं। अदरक लेंगे, हरी मिर्ची, उसे थोड़ा सा हम कुचल लेंगे खल्ला मूसर में। ये सब्जी आप व्रत में नौ दिन जैसे कोई लहसुन प्याज नहीं खाता है तो भी बना सकते हैं। छोले हमारे उबल गए हैं, सात से आठ सीटी हमने लगा दी थी। देखो कितनी अच्छे से गल गए हैं। अब एक दूसरी कढ़ाई रखेंगे, उसमें एक चम्मच घी डाल लेंगे। आज हम घी से बना रहे हैं क्योंकि कन्या पूजन के लिए है, या फिर आप तेल से भी इसे बना लीजिए। एक चम्मच जीरा डालेंगे, थोड़ा सा अजवाइन डालेंगे और हींग डाल देंगे। जो हमने अदरक और हरी मिर्ची को कुचर करके रखा उसे डालेंगे और सभी को फ्राई करेंगे एक से दो मिनट तक। उसके बाद टमाटर डाल देंगे पीस करके और मसाला को पका लेंगे। अब इसमें डालेंगे काला नमक, धनिया पाउडर, हल्दी, गरम मसाला।
छोले मसाला डाल देंगे और एक चम्मच अमचूर पाउडर डाल देंगे। जब मसाला पक जाएगा उसके बाद जो छोले हमने उबाल करके रखे थे उन्हें डाल देंगे। अगर आपको पानी कम लगे तो यहाँ पर डाल लीजिए। हमने जो छोले का पानी था उसे अलग नहीं किया, इसी में डाल दिया है। अब इसे अच्छे से उबालेंगे। उसके बाद जो मसाला की हमने पोटली डाली थी उसे अलग कर लेंगे। कि छोले की सब्ज़ी इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है कि अगर आप एक बार बनाओगे तो इसी तरीके से बनाओगे, आपके बच्चे भी चाट चाट करके खाएँगे कटोरी, क्योंकि इतनी ज़्यादा टेस्टी ये सब्ज़ी बनती है। देखो बहुत कम मसाले में हमारी सब्ज़ी बन गई है। अब हम लेंगे चावल, हम बना रहे हैं चावल की खीर। चावल की खीर बनाने के लिए मैंने चावल को धो लिया। अब उसी कुकर में मैं चावल की खीर भी बना रही हूँ। एक कटोरी चावल में दो कटोरी पानी डाल लीजिए और थोड़ा सा हम डालेंगे घी। दो सीटी लगाएँगे, ज़्यादा चावल को नहीं पकाना है। अब चावल को थोड़ा सा हम मैश करेंगे। उसके बाद इसमें एक लीटर दूध डालेंगे। दूध को मैंने पहले उबाल लिया था। अब ढक्कन को बंद करेंगे। ऐसे नहीं बंद करना है कि सीटी आ जाए, थोड़ा सा ढक्कन बंद करेंगे। उसके बाद इसे पका लेंगे जब तक अच्छे से गाढ़ा ना हो जाएगा। एक कटोरी डालेंगे नारियल कसा हुआ ग्रेटेड नारियल। अगर आप नारियल नहीं डालना है तो मत डालना। ऐसे ये खीर बहुत ज़्यादा रबड़ीदार खीर बनती है ये। और इसमें इलायची डाल देंगे कूट करके। अब इसमें डाल देंगे शक्कर। जब खीर पूरी तरह से पक जाएगी उसके बाद इसमें शक्कर डालेंगे और शक्कर डालने के बाद चार पाँच मिनट तक पकाएँगे। ऊपर से थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डालेंगे, जो भी आपको पसंद हो, जो भी आपके पास हो उसे डाल लीजिए। मेरे पास बादाम और किशमिश है तो मैं उसी को डाल लिया है। हमारी चावल की खीर भी बन गई है। एक ही कुकर में मैंने सब्जी बना ली और खीर भी बन गई है। अब हम बनाएँगे पूड़ी। चावल की खीर मेरी बन गई है। अब मैं बनाऊंगी पूड़ी। पूड़ी बनाने के लिए मैंने आटा पहले गूंथ करके रख दिया था दस मिनट पहले। जैसा रोटी के लिए आप आटा लगाते हैं वैसा ही आटा लगाना है। अब इसकी हम लोई काटेंगे, उसके बाद इसकी हम पूड़ियाँ बेल लेंगे।
ऐसे ही मैं पूरी पूड़ियाँ बेल करके पहले रख लूँगी, उसके बाद तेल गरम करूँगी। जब तेल गरम हो जाएगा तो गर्मा गर्म तेल में हम पूड़ियाँ तलेंगे। जब भी पूड़ी तले तो अच्छा तेल गरम होना चाहिए, जिससे पूड़ी अच्छी फूली फूली बनती है और बहुत जल्दी सिक जाती है, उनमें तेल भी नहीं आता है। देखो हमारी सारी पूड़ियाँ फूल गई हैं। जब मेरी पूड़ी तल जाएंगी उसके बाद मैं पापड़ तलूँगी। खाना बनाना कितना आसान है और मेरा खाना एक घंटा में बन गया था और मैंने पूरा खाना अकेले ही बनाया है कन्या पूजन के लिए। अब हम एक तड़का लेंगे, उसमें एक चम्मच घी डालेंगे, क्योंकि हमें अब जो सब्जी बनाई है उसमें तड़का लगाना है घी का। इसमें डालेंगे हम अदरक, हरी मिर्ची। अगर आपके पास कश्मीरी मिर्च हो तो उसे भी डाल लीजिए, मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने ऐसे ही तड़का लगा दिया। अगर आप तड़का ना लगाएं तो भी ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, तड़का लगा दो तो और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाती है। हमारा पूरा खाना बन गया। अब हम थाली लगा लेंगे कन्या पूजन के लिए। मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर अभी तक मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताना कि मेरा आज का खाना आप लोग कैसा लगा और आप कन्या पूजन में क्या-क्या बनाते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।